जय भीम, नमो बुद्धाय साथियों। आज हम बात करने वाले हैं RSS के बारे में। RSS का फुल फॉर्म क्या होता है, RSS कैसे बना, क्यों बना, कब बना, RSS के गठन का मुख्य उद्देश्य क्या था, क्या यह हिंदुओं का संगठन है या ब्राह्मणों का, इस संगठन का मुखिया चितपावन ब्राह्मण ही क्यों होता है। RSS का full form racial secret service होता है, जिसका हिंदी होता है प्रजातीय रहस्यमय क्रम व्यवस्था। RSS का असली नाम रेशियल सीक्रेट सर्विस है, राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ नहीं है। RSS की स्थापना इजरायली यहूदी मूल के चितपावन ब्राह्मणों ने की है। RSS में ज़्यादातर सरसंघ संचालक चितपावन ब्राह्मण ही होते आए हैं। रिसर्च के अनुसार इन ब्राह्मणों का डीएनए 99.90% बेने इजरायली यहूदियों से मिलता है। RSS आज भी अमेरिका की आतंकवादी लिस्ट में शामिल है। RSS ने अपने कार्यालय पर तिरंगा झंडा लहराना बावन वर्षों के बाद शुरू किया था। इसका असली नाम रेशियल सीक्रेट सर्विस था। RSS का आज़ादी के आंदोलन से कोई सरोकार नहीं है। RSS ने देश के जब 15 अगस्त को आज़ाद हुआ था तब इसने स्वाधीनता दिवस मनाने से इनकार किया था और उन्नीस सौ सैंतालीस से लेकर 2002 तक नागपुर मुख्यालय पर कभी तिरंगा नहीं फहराया। RSS ने वर्ष 2000 के बाद बॉम्बे हाई कोर्ट के आदेश के बाद तिरंगा फहराया था। RSS पर सरदार पटेल ने प्रतिबंध इसलिए लगाया था क्योंकि प्रतिबंध हटाने के लिए उसने जो हलफनामा दिया था उसमें निम्नलिखित मुख्य बातें थीं। पहली बात थी, RSS भारत के संविधान को मानेगा, जिसको वो नहीं मानता था और आज भी नहीं मानता है, इसलिए स्वयंसेवक गैर संवैधानिक बयान देते रहते हैं। नंबर टू, RSS संविधान में निहित राष्ट्रीय प्रतीकों का विरोध नहीं करेगा, जिसके वो हमेशा खिलाफ रहा है और आज भी है। RSS कभी भी राजनीति में नहीं आएगा, परंतु आज वो सरकार में है। RSS कुल मिलाकर देशद्रोही संस्था है, जो तब भी थी और आज भी देश का सामाजिक ताना बाना बिखेरना चाहती है। RSS वाला देशभक्त की बात करें तो उसे कहिए केस नंबर 176 नागपुर 2001, वह शर्म से सिर झुका लेगा। हाँ, यह तभी होगा अगर उनमें लाज बची हो। सुप्रीम कोर्ट के एडवोकेट और संविधान विशेषज्ञ निहित नितिन मेश्राम की हजारों किताबों की शानदार लाइब्रेरी में इस केस का जजमेंट रखा है। RSS के नागपुर हेडक्वार्टर में 26 जनवरी 2001 को तीन युवक पहुंचे। उनके पास भारत का राष्ट्रीय ध्वज था। वे उस बिल्डिंग पर पहली बार राष्ट्रीय ध्वज फहराना चाहते थे। वहां मौजूद RSS के बड़े नेताओं ने ऐसा नहीं करने दिया और पुलिस केस कर दिया। उनकी सरकार थी, परंतु झंडा जब्त कर लिया। आखिरकार कोर्ट ने तीनों को बरी कर दिया। सबसे बड़ी बात, आदेश में दर्ज है कि झंडे को पूरी मर्यादा के साथ हिफाजत में रखा जाए। RSS इस घटना की शर्म की वजह से अब कहीं आ, कहीं राष्ट्रीय झंडा फहराना शुरू कर दिया है। RSS विश्व का सबसे बड़ा आतंकवादी संगठन है। यह हम सब ओबीसी, एससी, एसटी, माइनॉरिटी तथा अन्य गैर मनुवादी भारतीय भाई बहनों को आर्थिक, सामाजिक, मानसिक और यहाँ तक कि शारीरिक तौर से गुलाम बनाना चाहता है। RSS का मकसद भगवान बुद्ध, सम्राट अशोक, ज्योतिबा फुले, पेरियार ईवी रामास्वामी नायकर, ललई सिंह यादव, संत कबीरदास, गुरु नानक, गुरु रविदास, छत्रपति शिवाजी, नारायण गुरु, सावित्रीबाई फुले, साहू जी महाराज, डॉक्टर बाबा साहब अम्बेडकर तथा अन्य बहुजन महापुरुषों के संघर्षों को नेस्त नाबूद करना है, खत्म करना है। RSS संगठन भारत के संविधान को बदलकर अपनी मनुस्मृति की विचारधारा हम भारतीयों पर लागू करके सिर्फ और सिर्फ अपना मनुवादी राज्य निर्मित करना चाहता है। RSS हमेशा गुलामों हमेशा चुनावों के पहले Hindu मुसलमान, मंदिर मस्जिद, गौ माता के नाम पर देश के एससी, एसटी, ओबीसी को Hindu बनाकर मुसलमानों के खिलाफ सांप्रदायिक दंगा करवाता है। 9 अगस्त 2018 को RSS के लोगों ने ही भारत का संविधान को जलाया और बाबा साहब अम्बेडकर का अपमान किया। भारत में जो भी बम ब्लास्ट हुए हैं सभी RSS के द्वारा किया गया है। RSS ऐसा संगठन है जो पुष्यमित्र शुंग की तरह भारत को अस्थिर व लोगों में भय पैदा करके अपना मनुवादी व्यवस्था कायम करना चाहता है। आज का bjp सरकार RSS के RSS के एजेंडों the bunch of the thoughts पर काम कर रही है। एजेंडों के अनुसार मॉब लिंचिंग, दलित उत्पीड़न, मुस्लिम उत्पीड़न, नारी अत्याचार, आदिवासी उत्पीड़न, पिछड़ों का बजट शून्य, आरक्षण शून्य आदि उत्पन्न कर दिए हैं। अब सवाल ये है, क्या RSS मूल भारतीयों एससी, एसटी, ओबीसी, माइनॉरिटी के लिए कभी अच्छा हो सकता है? तो इसका उत्तर यही है, ये कभी भी हमारे लिए अच्छा नहीं हो सकता है। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा subscribe करें, वीडियो को लाइक करें और।